मोहन भागवत भगवान है क्या पहले अपने आपको तो देखें कि पहले आद्मी तो बन जाएं जो भी है पहले आद्मी बन जाएं बिना राजनिती कि में आये हम समाजी की नियाएं नहीं दिला सकते तो आपको तो कहीं से भी ठीकट मिल जागा किसी पार्टी से चाहिएगा कि तो सुप्रिम कोड भी बोल चुका है कि परजातंत्र कानून और स्वाविधान को आज दिरे दिरे खतम किया जा रहा है। पुर्व हेल्थ डीजी भारत सरकार और सबसे खास पहचान है कि उस गरीब घर में पैदा हुए जिनको सिक्षा से बंचित किया गया था लेकिन एक जिद थी सफर की सुरुवात एम्स से हुई एम्स में परहाई की डॉक्टर बने और हेल्थ डीजी के पत पर जाके रिटायर हुए पत्मसुरी का सम्मान मिला और इस देश के ही नहीं पुरी दुनिया में टॉप कलास के काडियोलोजिस्ट दिल के डॉक्टर माने जाते हैं लेकिन अपनी सोसल रिस्पोंसिलिटी समाजि इस परसाद ने आज समाजिक नयाए गरीबों को उसका अधिकार मिले इसके लिए एक नया बीरा उठाया है नई जिमदाईली है और एक पार्टी का उन्होंने गठन किया है सर बताइए विस्तार से कि इस पार्टी का एजेंडा क्या होगा और क्यूं जुरुत परी नई प पार्टियां आई आए चाह उस्ताक हमारे समाज को जो गिए गिरी लोग हैं कि यह वा उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया गया तो पिता जी मजदूरी करते हैं वो भी मजदूरी बन गये क्योंकि 10th pass 12th pass का तो कोई नौकरी मिलता नहीं और आजकल तो जानते हैं आप कि क्लास 3 क्लास 4 का नौकरी को खतम कर दिया गया तो सम्मिदा पर लिया गया सम्मिदा पर क्या पैसा मिलता है तो ऐसे बच्चों ऐसे लोगों को सभी को अच्छी एकी तरह कर सीचा मिले यह मेरी पहली इच्छा है और मतलब एजुकेशन पर जोड रहेगा आपका नौकरी एजुकेशन जब तक देखे आर्थिक सुधार नहीं होगा तो समाजिक सुधार भी नहीं होगा टो आपके चह-प्रासेखा भी काम कर लेगा तो आर्थिदन का लड़ाई संसाधन की है डायफर्सिटी की है डायवर्सिटी की है कि इज़र्वेशन शिरिफ नौकरिम नहीं होना चाहिए सरकारी नौकरिम नहीं इज़र्वेशन जो है सबी जगहा होना पार्टी बनाए हैं तो चुनाओ भी लड़ना होगा पहला चुनाओ के सुरुआत कहां से करेंगे दोजार चुनाओ के सुरुआत करेंगे उसके बीच में भी तिन राजियों में विधान सवा का चुनाओ होने वाला है मद्द परदेश 36 गर्राजस्थान अभी हम मद्द परदेश 36 गर्राजस्थान के बारे में तो सोचा नहीं है लेकिन कब चुनाओ होना है मैं देख लूगा क्योंकि राजनितिक में पहली बार आ रहा हूं तो देखूंगा अगर जहां अच्छा लगा कि हम जितने वाले हैं तो हम अपना कंडेट खड़ा जहां पर देखेंगे कि कोई हमारी बहुजरों की शरकार है और जितने वाली है उसके बिरुद में मैं नहीं जाओंगा लेकिन आप तो यूपी में ठीक चुनाओ भी लड़े समाजबादी पार्टी से थोरे से मामूली अंतर से चुनाओ हार गए तो पार्टी बनाने की ज जी कि सोच भी बहुत अच्छी तो मतलब हमारे तरह नहीं है हम यहीं बोल सकते हैं सिच्छा के तरफ जो होना चाहिए चुकि वह अब तो पोजिस्टन में अब तो लगातार तमाम धार्मिक बुराईयों के खिलाब बोल रहे हैं अच्छे इंसान है लेकिन उतना नहीं पार्टी बनानी पड़ी वो नहीं सोच सकते हैं तो पहले चुनाओ के सुरुवात कहां से करें अब देखिए ऐसे तो मुझे दो हजार चुबिस तो लड़ना ही है बिहार में यूपी में देली में लेकिन अब आपने एक नया चीज़ ला दिया कि मद्द परदेश राजस स्थान उससे पहले बिधान सवाद चुनाओ है इन तीन राज्यों में कब हैं 2023 में होगा सार कम 2030 नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी तक होगा लेखते हैं अगर हमें लगेगा कि हमारे वहां के लोग बुला रहे हैं डॉक्टर साब आप इतने आप पदम सिरी हैं आप इत चाहिए हम अपने आपको सेटलमेंट करने का सौक नहीं है हमें सौक है कि अपने गरीब बच्चों को गरीब लोगों को कैसे उधार कर सके मेरे काने से नितिश कुमार को 6 मेना से मैं कि इसकोल में टीचर भरो नहीं भरा यह समझे की नहीं से मिले चीफ सेक्रेटी से मिले सब चूप रहा बताए कि इसको बोलेंगे अगर हम यही होते हम एक इंड में और पास कर ते कि जितनी भी सरकारी स्कूल है मोदी जी तो सबकी बात सुनते हैं उनसे बात किजी बहुत दूर की बात आप कर रहे हैं सम्भू जी और मैं उनसे बोलूगा कि परधान मंत्री जी जी सी दीन आप अपना निती बदल दीजेगा मैं पार्टी नहीं बनाओ अरे सर पिछरो की चिंता में दूली हुई जा रही है बिजेपी दो दिनों से आप देख नहीं रहे हैं वह मैंने उस पर मैं कोई को मैं लिच्छो को राउल जी ने गाली दिया राउल जी की सदस्ता चली गई केस हो एक उन पर दो साल की सजा हो गई देखें तो सुप्रेम कोर्ट भी बोल चुका है कि परजातंत्र कानून और स्वविधान को आज देरे देरे खतम क्या जा रहा है इसे ज़्यादा मैं क्या बोलूँ मिलकुल को लेन नहीं होना क्यों ऑर कोलीजियम अगर बनाना है तो सभी को आप हिस्सिदारी दीजें बैकवर्ट को भी शिरुल कास को भी शिरुल कास को भी आज ale учुकष इसलिए तो कह रहा हूं आप इतने इंटलेक्चुल थे पढ़े लिखे थे आप समाज को दुसरे तरह से दिसा देते तभी तो पॉलिटिक्स करने आए हैं क्योंकि आप देखें नहीं कैसे हमारे लोग को मूर्ख बना रहे हैं हमारे जो पीजेपी के नेता लोग है कैसे मूर मिल रहा है मुफ्त का वह भीख्मंगा बना दिया लोगों को उनके बनसिक्ता को कर दिया इसलिए और सरकार से मुझे नफरत है कि हमारे लोगों को भीख्मंगा बना रहे हो नौकरी दो मन रहे काम मोहन भागवत ने कहा है कि हम आपको घोडी भी चरने देंगे जलाबी शे रहें रहें आदमी बन जाएं अच्छे मानव बन जाएं लेकर करें तब समझें क्यों मानव हैं उनको नहीं समझ में आता है हर आदमी का कुण होता है उनको नहीं मालूम मने रिजर्वेशने को लेकर झाय रहा हैं रिजर्वेशन हर जगण होना चाहिए राइबेट में में थेकडारी में मेडिया में हर जगा है जब तख यह नहीं मिलेगा जब तक नहीं होगा लेक neat आर्थ आप एजुकेट कर दीजिए हमारे लोगों को हमारे लोग को तकलीफ होती है मा के पेट से हमारे लोग जब मा के पेट में मैं रहता हूं मेरी मा को अच्छा खाना नहीं मिलता और आप लोगो बता आपको बता जेना चाहता हूं कि 90% brain का development मा के कोक में पैदा लेता है तो हमारे लोग कैसे आगे बढ़ पाएं ये बताईए आप ये बताईए आप कभी सोचेगा जरूर जिन से हम बात कर रहे हैं वो देश के नहीं पुरी दुनिया में मसहूर बड़े काडियोलोजिस्ट हैं जिनोंने एम से परहाई की सबदर जंग अस्पताल को नया रूप द दिये और इसकी बज़र से इनको सरकार का भाजन भी बनना पड़ा अब रादनीतिक मैदान में उत्रे हैं मेरी लगातार कोशिस है कि इस देश का स्टी जो पढ़ा लिखा तपका है जिसके कंदे पर बाबा साहब ने दोहरी जिम्यदारी दी है पे बैक टू सोसाइटी वो जब तक रादनीति में नहीं आएगा और यह मत कहिए यह सब दिमाग में मतला यह कि रादनीति बहुत मुश्किल है इस देश में चाहे वो मानेवर कांसी राम साहब हो चाहे मुलायम सिंह आदब हो चाहे सीवु सुरवन हो चाहे जगदेव बाबु इन लोगोंने बड़ी लकीर खीची है गरीब घर में पैदा हुए उनके अंदर एक जजबा था उन्होंने राजनीत की बड़ी लराई लरी है अपने सफलता भी प्राप्त की है डॉक्टर जगीश परसाथ के साथ तो एक बड़ी लेजेसी भी है highly educated है पेसे से डॉक्टर थे अब समाज को समाज में जो गैर बराबरी है जो सोसन है उसका इलाज करने के लिए राजनीतिक दल का इन्होंने गठन किया है संबधानिक दौर में सब को अधिकार है अपनी पाटी चलाए और अपने विचारों का चार पर चार करे आप लोग अपनी पर्तक्रिया जब दीजे इस वीडियो के बार आना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करे लाइक करे कमेंट जरूर करे